Hello दोस्तों, welcome to zero I S. Zero I S में आपका स्वागत है दोस्तों। यह हमारा geography का दसवां लेक्चर है जो हम यूपीएससी 2024 prelims और mains दोनों के लिए पढ़ रहे हैं। ठीक है, इस लेक्चर को प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं दोस्तों। मेरा नाम राहुल बर्नवाल है, मैं ईपीएफओ में एक सिलेक्टेड ऑफिसर हूँ। साथ ही साथ मैंने यूपीएससी का mains 2020 में और यूपीपीसीएस का mains 2021 में दिया है दोस्तों। ये लेक्चर हिंदी इंग्लिश दोनों में, दोनों मीडियम के बच्चे आसानी से सिंपल भाषा में समझ सकते हैं geography को, और क्वेश्चंस को आसानी से वो prelims और mains का अटेम्प्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए दोस्तों, अभी तक हम लोग क्या क्या पढ़ लिए हैं, जैसे उसका रिकैप ले लेते हैं, उसके बाद हम लोग geography का दसवां क्लास शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर geography का हम सिलेबस की बात करें तो ठीक है, अभी तक हम लोगों ने इंटीरियर ऑफ the earth जो है इसको अच्छे से पढ़ लिया है, अर्थक्वेक के बारे में पढ़ लिया है, कंटिनेंटल थ्योरी जिसमें plate tectonic, sea floor spreading theory, continental drift theory और कन्वेक्शन करंट थ्योरी के बारे में पढ़ लिया है, रॉक्स के बारे में पढ़ लिया है, जियोमॉर्फिक प्रोसेस के बारे में पढ़ लिया है। उसके बाद हम लोग जो land forms and its types जो है, running water, karst, coastal, desert, इसको अभी छोड़े हैं, बाद में इसको अच्छे से हम लोग पढ़ लेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग जो है एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ लिए हैं, हीट की एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ लिए हैं। ठीक है, हीट बजट को अभी हम लोगों ने छोड़ा है। ठीक है, हीट बजट को अभी छोड़े हैं। उसके बाद हम लोग जो पढ़े हैं एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन के बारे में हम लोग पढ़े हैं दोस्तों, एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन के बारे में जिसमें हम लोग जेट स्ट्रीम के बारे में अच्छे से पढ़ लिए हैं, साइक्लोन के बारे में पढ़ लिए हैं, एयर मास के बारे में पढ़ लिए हैं, अल नीनो के बारे में पढ़ लिए हैं, ला नीना के बारे में पढ़ लिए हैं, इंसो के बारे में पढ़ लिए हैं, इंडियन ओशियन डाइपोल के बारे में बढ़िया से पढ़ लिए हैं, ट्रेड विंड्स के बारे में अच्छे से पढ़ लिए हैं, प्रेशर बेल्ट क्या होता है उसके बारे में अच्छे से पढ़ लिए हैं, समझ चुके हैं, फ्रंट के बारे में पढ़ लिए हैं। उसके बाद हम लोग ओशियनोग्राफी शुरू किए थे जिसमें हम लोग सैलिनिटी के बारे में पढ़ लिए हैं। ठीक है, उसके बाद ओशियनोग्राफी में हम लोग जो है ओशियन का रिलीफ के बारे में पढ़ लिए थे। ठीक है ना, <clears throat> इस और किस तरह से ओशियन का जो टेम्परेचर होता है, यहाँ पे दो पॉइंट दो टॉपिक और है, एक है ओशियन का रिलीफ, ठीक है, जिसमें continental shelf, slope, rise, abyssal plain, ये सब के बारे में हम लोग पढ़े। उसके बाद ओशियन का टेम्परेचर कैसे चेंज होता है उसके बारे में पढ़ लिए, और ओशियन का सैलिनिटी कैसे चेंज होता है उसके बारे में पढ़ लिए। आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे ओशियन का टाइड्स के बारे में, कोरल रीफ के बारे में, ठीक है, और ओशियन करंट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो आज हम लोग का जो दसवां लेक्चर है उसमें हम लोग तीन टॉपिक को पढ़ेंगे। तो देखिए, अभी तक हम लोगों ने अच्छे से आपको मैंने ये सब चीज़ समझा दिया है एकदम सिंपल भाषा में, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है जो हम लोग अभी तक नौ क्लास में पढ़ लिए हैं। ठीक है, लगभग जो geography का फिफ्टी परसेंट से ऊपर सिलेबस हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। चार से पाँच क्लास और होगा जिसमें geography पूरा आपका prelims और mains दोनों के लिए कंप्लीट होगा। ठीक है, तो आज जो हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले ओशियन टाइड्स के बारे में पढ़ेंगे, जिसको ज्वार भाटा हिंदी में बोलते हैं, कोरल रीफ के बारे में पढ़ेंगे, प्रवाल भित्ति के बारे में, और ओशियन करंट समुद्री धाराएं के बारे में पढ़ेंगे।
तो जो फर्स्ट टॉपिक है दोस्तों उसका नाम है ओशियन टाइड्स, या सिंपल हम इसको टाइड्स के बारे में बोलते हैं, टाइड्स बोलते हैं। टाइड्स का मतलब होता है ज्वार भाटा, ठीक है। ये हमारा पहला टॉपिक है आज का। हम लोग geography का लेक्चर नंबर टेन कर रहे हैं, ठीक है। टोटल पंद्रह लेक्चर होगा geography का, या उसको हम बढ़ा के सत्रह अठारह भी कर लेंगे। लेक्चर का इशू नहीं है, टॉपिक आपको पूरा कंप्लीट आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, अभी तक हम लोगों ने पॉलिटी को अच्छे से पढ़ लिया है कंप्लीट, इकोनॉमी को पढ़ लिया है, हिस्ट्री जो है उसका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री मैंने आपको पढ़ा दिया है, geography हमारा कंप्लीट चल रहा है और पिछले आने वाले पाँच से छः दिन में ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी मैंने आपको पढ़ा दिया है, ठीक है। बस हमारा जो एक चीज़ बचा है वो बचा है आपका साइंस एंड टेक। तो पॉलिटी हो चुका और साइंस एंड टेक बचा है, एंशिएंट एंड मिडाइवल हिस्ट्री बचा है और आर्ट एंड कल्चर, ये तीन टॉप सब्जेक्ट हमारा बचा हुआ है। Geography आपका पाँच से छः दिन में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इन्वायरमेंट इकोलॉजी तो हो चुका है, हिस्ट्री हो चुका है मॉडर्न का, इकोनॉमी हो चुका है, पॉलिटी हो चुका है, geography खत्म हो जाएगा। फिर हम लोग शुरू करेंगे सी सेट। सी सेट का दो लेक्चर हम लेके आ चुके हैं। सी सेट भी हम लोग बाकी जो पोर्शन बचा हुआ है उसको तीस से पैंतीस दिन में हम लोग कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। मतलब आपका दिसंबर तक सी सेट भी कंप्लीट हो जाएगा और साइंस टेक भी लगभग कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जनवरी से हम लोग पूरा टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने स्टार्ट कर दिया है और भी अच्छे से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है पूरा वो कंप्लीट हो जाएगा आपका। जनवरी से पूरा स्टार्ट करेंगे और टेस्ट सीरीज भी जनवरी से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और एंशिएंट एंड मिडाइवल हिस्ट्री और आर्ट एंड जो कल्चर है वो जनवरी के बाद हम लोग देखेंगे। बस दो ही टॉपिक बचेगा जनवरी के बाद जो करेंगे, बाकी इतना सारा पोर्शन, इतना सारा पोर्शन सब आपका जो है दिसंबर तक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं टाइड्स के बारे में, ज्वार भाटा के बारे में, ठीक है। तो सबका प्लेलिस्ट बना दिए हैं, जीरो I S पे चैनल पे जाइएगा तो सबका प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ से आप सारी चीज़ को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अपनी तैयारी को और भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ठीक। तो सबसे पहले देखिए ज्वार भाटा क्या होता है, ठीक है। तो ज्वार भाटा का मतलब जो समुद्र का स्तर होता है जल का, ठीक है, जो स्तर होता है समुद्र का, ठीक है, वो अगर गिरता है या राइज करता है, फॉल होता है गिरना, फॉल मतलब गिरना, या राइज होता है समुद्र का स्तर, तो उस और क्यों होता है, ड्यू टू अट्रैक्शन ऑफ, जब आपको पता है पृथ्वी जो है ये हमारा सन है, इसके चारों ओर पृथ्वी घूम रहा है और पृथ्वी के चारों ओर जो है चंद्रमा घूम रहा है। यह चंद्रमा है, ये हमारा अगर पृथ्वी है और ये अगर सन है तो सन है, ये हमारा अर्थ है ये वाला, और ये छोटा सा चीज़ हमारा मून है, ठीक है।
तो जब समुद्र का जो स्तर है उसका गिरता है, राइज होता है या फॉल होता है, क्यों होता है? जब पृथ्वी में पानी है तो पृथ्वी किसका स्तर गिर रहा है? पानी का, समुद्र का पानी का। तो जब आपको पता है मून भी इसको खींचता है पृथ्वी को अपनी तरफ और सूरज भी खींचता है। तो जब due to attraction of sun and moon, तो मून के ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण जब पृथ्वी का जो सी लेवल का स्तर है वो गिरता है या राइज करता है, ठीक है, गिरता है या ऊपर उठता है, तब उसको हम लोग टाइड्स बोलते हैं। ठीक है, समझ में आ गया कि टाइड्स क्या है। अब देखिए टाइड्स तो मैंने बता दिया क्यों होता है। जब अर्थ, सन और मून के तीनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण से बल काम करता है, तो उसको हम लोग टाइड्स बोलते हैं। जो टाइड्स होता है वो अलग-अलग टाइप का होता है। एक को बोलते हैं हम लोग अलग-अलग क्राइटेरिया के आधार पे करते हैं। एक टाइड होता है फ्लड टाइड, ठीक है, और दूसरा होता है ईब टाइड। तो जब समुद्र का स्तर बढ़ता है, जब समुद्र का स्तर क्या होता है, बढ़ता है, तब उसको हम लोग बोलते हैं फ्लड टाइड, ठीक है। और जब पानी पीछे जाता है तो उसको बोलते हैं ईब टाइप। तो ईब टाइप में क्या होता है, जैसे मान लीजिए समुद्र है, तो समुद्र का लहर क्या होता है, कभी ऊपर उठता है, फिर जब ऊपर उठ रहा है तो इसको हम लोग बोलेंगे फ्लड टाइड। फिर समुद्र का स्तर जब नीचे आता है, वही पानी आगे आया, फिर वही पानी पीछे जाएगा, तो वाटर लेवल डाउन हो जाता है, है ना, तो उसको हम लोग ईब टाइप बोलते हैं। तो फ्लड टाइड मतलब जब इनकमिंग टाइड होता है, इनकमिंग मतलब आने वाला जब टाइड होता है तो उसके कारण समुद्र का जो स्तर होता है वो बढ़ जाता है, तो उसको फ्लड टाइड बोलते हैं। और जब टाइड पीछे जाता है, विथड्रॉ होता है, विथड्रॉ मतलब पीछे जाना, तब उस समय जो विथड्रॉ मतलब या आउट गोइंग, जब टाइड जो है पीछे जा रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे ईब टाइड। तो जो फ्लड टाइड होता है वो हाई टाइड होता है, क्योंकि इनकमिंग टाइड जो है आ रहा है, इनकमिंग टाइड आने के कारण जो लेवल होता है बढ़ता है, इसको इसलिए इसको हाई टाइड बोलते हैं। और ईब ईड जो हमारा टाइड होता है, टाइम नहीं टाइड, उसको हम लोग बोलते हैं लो टाइड, क्योंकि ये टाइड पीछे जा रहा है, ठीक है। तो एक तो ये क्राइटेरिया है टाइड्स को बांटने का। दूसरा क्राइटेरिया जो टाइड्स को डिवाइड करने का है, ठीक है, उसको एक को बोलते हैं हम लोग स्प्रिंग टाइड, ठीक है, और एक होता है नीप टाइड, ठीक है। तो स्प्रिंग टाइड मतलब स्प्रिंग के शेप का जब रहता है, मतलब अगर ये हमारा सन है, ये हमारा अर्थ है और ये हमारा मून है, जब तीनों एक लाइन में रहता है, कौन कौन, पृथ्वी, सूरज और चांद, जब तीनों एक लाइन में रहता है स्ट्रेट लाइन में, तो पृथ्वी पे जो टाइड्स होता है, ये हमारे समुद्र का लेवल था, ये ऊपर उड़ जाता है, ठीक है। तो इसको हम लोग स्प्रिंग टाइड बोलते हैं। जब पृथ्वी पे पृथ्वी, सूरज और चांद तीनों एक लाइन में होता है तब उसको हम लोग बोलते हैं स्प्रिंग टाइड, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है, सन इसको पृथ्वी को अपनी ओर खींच रहा है और मून भी खींच रहा है, तो ले जो पानी है अर्थ पे वो थोड़ा उड़ जाता है, ठीक है, मून की तरफ और सूरज की तरफ, इसलिए इसको बोलते हैं स्प्रिंग टाइड। आप देख रहे हैं स्प्रिंग के जैसा एक तीनों चीज स्प्रिंग ऐसा ही होता है, एक इधर खींच रहा है, एक इधर खींच रहा है, कि इसको पृथ्वी को, ठीक है। तो पृथ्वी पे जो पानी है वो उड़ जाता है, उसको बोलते हैं स्प्रिंग टाइड, ठीक है। जो स्प्रिंग टाइड होता है या तो फुल मून को होता है या न्यू मून को होता है, पूर्णिमा को होगा या अमावस को होगा, ठीक है। तो या तो ये पूर्णिमा को होगा या फिर अमावस को होगा, अमावस्या, ठीक है, समझ गए। तो स्प्रिंग टाइड क्या होता है, जब पृथ्वी, सूरज और चांद तीनों एक लाइन में होता है, ठीक है, तो पृथ्वी पे सन और मून का ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण बल काम करता है, जो आपको फुल मून और न्यू मून को पूर्णिमा या अमावस्या को होता है, उसको हम लोग बोलते हैं स्प्रिंग टाइड, ठीक है। निप टाइड क्या होता है, ये हमारा सन है, ठीक है, और जो मून होता है, तो निप टाइड तब होता है जब पृथ्वी, जब सूरज और पृथ्वी और सन, ये हो गया सन, ये हो गया अर्थ और ये हो गया मून, जब तीनों राइट एंगल बनाता है, मतलब 90 डिग्री। जब पृथ्वी, सूरज और चांद तीनों 90 डिग्री बनाता है तो उस समय स्प्रिंग टाइड बोलते हैं। तो सूरज इसको इधर खींच रहा है पृथ्वी को, तो इसके कारण पानी उठेगा, लेकिन चांद इसको इधर खींच रहा है तो पानी का लेवल थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, निप टाइड। निप टाइड कब होता है, ये आपको फर्स्ट क्वार्टर मतलब शुरू के पंद्रह दिन, सॉरी फर्स्ट क्वार्टर मतलब महीना के शुरू के सातवां दिन या थर्ड क्वार्टर में होता है, मतलब महीना जब स्टार्ट होगा तो उसी के सातवां दिन में, ठीक है, या तो फिर पंद्रह दिन के बाद वाला जो दिन होता है थर्ड क्वार्टर। टोटल आपको पता है पूरा महीना को चार क्वार्टर में हम लोग बांट सकते हैं सात सात दिन के हिसाब से, सात दिन, चौदह दिन, इक्कीस दिन और अट्ठाईस दिन, तो ऐसे करके एक महीना हो जाएगा लगभग तीस दिन के आसपास। तो इसको बोलें फर्स्ट क्वार्टर, इसको बोलें सेकेंड क्वार्टर, इसको बोले थर्ड क्वार्टर और इसको बोले फोर्थ क्वार्टर। तो फर्स्ट क्वार्टर और थर्ड क्वार्टर में हमारा होता है निप टाइड, और सेकंड क्वार्टर या फोर्थ क्वार्टर मतलब अमावस और पूर्णिमा, उस दिन हमारा होता है स्प्रिंग टाइड, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो निप टाइड होता है वो फर्स्ट और थर्ड क्वार्टर को होता है, और ये जो स्प्रिंग टाइड है ये सेकंड या फोर्थ क्वार्टर या अमावस या पूर्णिमा को होता है। समझ में आ रहा है। अब देखिए, अब इसमें देखिए जो स्प्रिंग टाइड होता है आपको पता भी चल रहा होगा कि ऐसे भी हो सकता है, ये हमारा सन है, ये हमारा अर्थ है, और फिर जो चंद्रमा है वो पृथ्वी के चारों ओर घूम रहा है, तो हो सकता है ये घूम के किधर आ जाए, इधर। तो घूम के जब इधर आ जाएगा, ठीक है, इस तरह से, तो ये सन है, ये मून है, ये अर्थ है। तो सन जो है पृथ्वी का जो पानी है उसको अपनी तरफ खींच रहा है, मून जो है वो भी अपनी तरफ खींच रहा है, तो यहाँ जो पानी का लेवल है वो बढ़ जाएगा। इसलिए बोलते हैं जो स्प्रिंग टाइड होता है, ठीक है, उसमें फ्लड टाइड आता है। फ्लड टाइड मतलब हाई टाइड आता है। कब? स्प्रिंग टाइड में, ठीक है। और जो हमारा निप टाइड होता है उसमें चूँकि दोनों तीनों 90 डिग्री पे है तो लो टाइड यहाँ पे आता है, टाइड का उतना स्तर नहीं होता है। समझ में आ रहा है? तो ये आपको याद रखना है, ठीक। तो ये हमारा हो गया टाइप्स ऑफ टाइड, ठीक। अब हम देखेंगे कि टाइड कभी हाई टाइड आता है, कभी ऊंचा आता है, कभी नीचा आता है, उसको कौन-कौन सा फैक्टर जिम्मेदार है, ठीक है। हम लोग देखेंगे फैक्टर्स जो डिसाइड करता है टाइड का साइज, टाइड का साइज को कि कितना होगा ऊंचा नीचा। तो एक तो आपने याद रख लीजिए, सन और मून का डिस्टेंस के आधार पर होता है। जितना नज़दीक होगा सूरज और चांद पृथ्वी से उतना ग्रेविटेशनल फोर्स अधिक होगा। क्यों? ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर क्या होता है, एफ इक्वल टू जी, आपने सब पढ़ा हो, पढ़े होंगे, G one M one M two by R square, ये ग्रेविटेशनल फोर्स का फार्मूला है। F equal to G M one M two by R square. G जो है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, एम वन मास है, मास ऑफ अर्थ या मास ऑफ सन और आर स्क्वायर. तो जितना डिस्टेंस कम होगा, ठीक है, उतना फोर्स ज़्यादा होगा, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, है ना। तो फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स डिस्टेंस घटने से फोर्स बढ़ता है। तो सन एंड मून के डिस्टेंस पे टाइड का साइज डिपेंड होगा, जितना डिस्टेंस कम होगा, ठीक है, साइज उतना टाइड का क्या होगा, बड़ा होगा, क्योंकि ग्रेविटी उतना ज़्यादा लगेगा उस पर। तीसरा, दूसरा है कि लोकेशन पे डिपेंड करता है, सिर्फ डिस्टेंस पे नहीं, लोकेशन पे भी। अगर तीनों स्ट्रेट लाइन में है तो स्प्रिंग टाइड होता है, जिसके कारण हाई टाइड रहेगा, ठीक है। और अगर तीनों जो है, यह है सन मान लो, ये है हमारा अर्थ और ये है मून, अगर 90 डिग्री पे होता है तो यहाँ पे लो टाइड होता है, जो मैंने ऊपर आपको निप टाइड के बारे में बताया, ठीक है। अब देखिए, तो ये हो गया हम लोग टाइड क्या होता है, टाइड कैसे जनरेट करते हैं, कितने टाइप के टाइड होता है, टाइड का साइज कौन डिसाइड करता है। अगला पढ़ेंगे हम लोग कि टाइड्स का फ़ायदा, ज्वार भाटा का फ़ायदा, ठीक है। तो आपको पता है टाइड से हम लोग टाइडल एनर्जी बना सकते हैं। टाइडल एनर्जी, टाइडल एनर्जी कैसे होता है, जैसे मान लीजिए ये समुद्र है, ठीक है। तो जब समुद्र ऊपर उठता है तो यहाँ पे एक पाई हम लोग गेट लगाते हैं, ऐसे करके ऑटोमेटिक गेट होता है, ठीक है, ऐसे। और यहाँ पे लगा होता है पंखा। तो जब समुद्र का पानी ऊपर उठेगा तो ये गेट ऑटोमेटिक ऐसे खुल जाएगा और ये पानी आ जाएगा अंदर, ठीक है, अंदर आ जाएगा। अब फिर जब टाइड नीचे जाएगा तो यहाँ पे पानी अब यहाँ तक हो जाएगा, लेकिन अंदर में पानी क्या है, भरा हुआ है। तो अब अंदर वाला जो पानी है उसको हम बाहर निकालते हैं इधर, तो गेट जब ऐसे बाहर निकलेगा तो यहाँ पंखा लगा हुआ, पंखा घूमेगा, टरबाइन घूमेगा, तो उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा, ठीक है। उसको हम लोग बोलते हैं टाइडल एनर्जी, ठीक है। तो जो सी वेव्स है उसके टाइड्स को हम लोग प्रयोग कर लेते हैं टाइड्स के रूप में, टाइडल एनर्जी को रूप में, ठीक है। पहला फ़ायदा है टाइड्स का कि टाइडल एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। दूसरा है कि जब भी टाइड, हाई टाइड आता है, ठीक है, तो उसके कारण बहुत सारी मछलियाँ भी इसके साथ आ जाता है। तो जब भी हमारा हाई टाइड आएगा या फिर स्प्रिंग टाइड आएगा, स्प्रिंग टाइड जो आपका न्यू मून या अमावस या पूर्णिमा को होता है, न्यू मून ऊपर हमने देखा, या फुल मून को होता है, तो उस समय अपने साथ ये फिश को भी लेके आएगा, तो मछली पालन भी, मतलब मछली भी ज़्यादा होगा वहाँ पे, ठीक है। अगला है कि बहुत बार नदी जो है अपने साथ गाद कचड़ा लेके आती है। तो मान लीजिए ये हमारा समुद्र है, ये वाला इंडिया, ये इंडिया है, ठीक है, हमारी यहाँ से नर्मदा नदी मिली है, तो नर्मदा नदी अपने साथ कुछ गाद वाद लेके आती है, या यहाँ से अगर गोदावरी मिली है तो गोदावरी गाद लेके आती है। तो जब टाइड आएगा तो अपने साथ जो भी कचड़ा वचड़ा रिवर लेके आया है, टाइड उसको अपने प्रेशर से साफ़ कर देगा, ठीक है। तो नदियों को साफ़ करने का, नदियों का जो मुहाना होता है, रिवर का जो माउथ होता है, माउथ, माउथ मतलब मुहाना जो होता है, ठीक है, उसको डिसिल्टेशन मतलब गाद मुक्त करने का काम करता है कौन, हमारा टाइड्स। तो डिसिल्टेशन मतलब गाद मुक्त करने का काम करता है कौन, टाइड। समझ में आ गया ये पॉइंट। फिर चौथा जो है कि बड़े-बड़े जहाज को लाने के काम करता है कौन, टाइड्स, ठीक है। तो टाइड्स हेल्प करता है बिग शिप को, ठीक है, टू हार्बर, जो हार्बर मतलब H A R B O U R, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये समुद्र है, ठीक है, यहाँ पे बड़ा सा जहाज है, ठीक। अब इस जहाज को हमको यहाँ पे लेके आना है, ठीक है, जो थोड़ा ऊंचा पे है। तो यहाँ पे अगर नॉर्मल पानी है तो नहीं आ पाएगा ये, तो जब टाइड्स आएगा तो इसको लेवल को, जहाज़ को यहाँ ऊंचा कर देगा और यहाँ पे ला के पटक देगा। तो बड़े जहाज़ को हार्बर में ले जाने का भी काम कौन करता है, टाइड्स। उसी तरह से जब जहाज़ यहाँ पे रहेगा यहाँ पे हाइट में है, अब पानी लेकिन यहीं पे है, अब हमको जहाज़ को इधर लेके आना है, तो जब फिर से जब पानी यहाँ पे आएगा इधर से तो जहाज़ पे नीचे पानी हो गया, फिर जहाज़ जब इधर पानी जब इधर जाएगा तो जहाज़ को भी वापस ले जाएगा समुद्र में, ठीक है। तो बड़े जहाज़ को ये मदद करता है हार्बर में, बंदरगाह में, ठीक है। तो ये हमारा टाइड्स का फ़ायदा हो गया, <clears throat> ठीक है। अगर हम अब कुछ फैक्ट देखें टाइड्स से, तो देखिए तो कुछ फैक्ट हैं। पहला ये है कि जो मून के कारण, मून जो होता है वो ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा लगाता है, ठीक है। मून का ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होता है सन के ग्रेविटेशनल फोर्स। क्यों? क्योंकि क्यों इसलिए क्योंकि देखिए ये हमारा सन है, तो सन और पृथ्वी के बीच में दूरी बहुत ज़्यादा है। कितना है? तो ये अगर हमारा सन है, ये हमारा अर्थ है, तो पृथ्वी और सूरज के बीच में जो दूरी है वो है साढ़े चौदह करोड़ किलोमीटर, ठीक है। और वहीं पृथ्वी और मून के बीच में जो दूरी है वो मात्र आपका तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है, three point eight four lakh kilometre. तो कहाँ ये करोड़ों किलोमीटर डिस्टेंस है सन और अर्थ में के बीच में, और अर्थ और मून के बीच में मात्र three point eight four lakh kilometre. तो मैंने आपको बताया था F equal to G M one M two by R square होता है। तो जितना डिस्टेंस बढ़ेगा तो सन और अर्थ के बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है, तो फोर्स क्या होगा, फोर्स जो सन लगाएगा वो कम होगा, और फोर्स जो मून लगाएगा अर्थ पे वो क्या होगा, ज़्यादा, क्योंकि डिस्टेंस जो है मून और अर्थ के बीच में मात्र three point eight four kilometre है, ठीक है। मास का उतना इम्पैक्ट नहीं पड़ता है, ठीक, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है करोड़ों में। तो इसके कारण मून पे, मून जो पृथ्वी पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगाता है वो सन के ग्रेविटेशनल फोर्स से ज़्यादा होता है, ठीक है। तो कितना होता है, तो मून जो फोर्स लगाता है वो सन जो पृथ्वी पे फोर्स लगाता है उसका दो गुना होता है। मतलब टाइड्स को लाने में पृथ्वी का अगर कोई क्वेश्चन आपसे पूछे कि मून का ज़्यादा रोल होता है, चाँद का ज़्यादा रोल होता है सी टाइड्स को लाने में, उसके हाइट को डिसाइड करने में, तो ये क्वेश्चन सही होगा। क्यों सही होगा? क्योंकि मून का जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो दो गुना होता है सन के ग्रेविटेशनल फोर्स से, इसीलिए टाइड्स को लाने में मून का ज़्यादा रोल है। सन का भी है लेकिन सबसे ज़्यादा मून का है। तो पहला फैक्ट आप याद रखिएगा। दूसरा फैक्ट आप याद रखिएगा कि अगर कोई कोस्टल एरिया है, समुद्री एरिया है, ठीक है, तो उसमें दो बार दो बार हाई टाइड आएगा और दो बार लो टाइड आएगा। दो बार टाइड्स जो है बहुत ऊंचा जाएगा, हाई टाइड्स, और दो बार लो टाइड आएगा एक दिन में, ठीक है, एक दिन में। तो मैंने क्या बोला, तो जो कोस्टल एरिया है, जैसे हमारा ये ईस्टर्न कोस्ट है, ये वेस्टर्न कोस्ट है, तो जो कोस्टल एरिया है यहाँ पे दो बार टाइड ऊपर जाएगा बहुत ऊपर, और दो बार लो टाइड आएगा, ठीक है। तो पहला दूसरा पॉइंट ये है। तीसरा पॉइंट है जो इनक्लोज्ड वाटर होता है, मतलब जो कोस्टल एरिया नहीं है, मान लो इंडिया है, ये हमारा इंडिया के बीच में यहाँ पे कोई तालाब है या कुछ भी है, तो इसमें भी तो टाइड आएगा, क्योंकि यहाँ भी तो पृथ्वी के अंदर है तो मून तो खींच ही रहा है। तो जो इनक्लोज्ड वाटर होता है वहाँ पे एक हाई टाइड और एक लो टाइड आता है, एक हाई टाइड और एक लो टाइड आता है। कहाँ पे? जो इनक्लोज्ड वाटर होता है, जो चारों तरफ से बंद है, ठीक है, एक दिन में, ठीक है। और इसको हम लोग डायरूनल डाई डाया डाई डायरूनल टाइड बोलते हैं। तो जो इनक्लोज्ड वाटर में जो टाइड्स आता है, एक हाई और एक लो एक दिन में, उसको हम लोग डायरूनल बोलते हैं। और जो कोस्टल एरिया में आता है उसमें दो हाई टाइड दो लो टाइड आता है एक दिन में, ठीक है। तो तीसरा फैक्ट हो गया। चौथा फैक्ट ये है कि अभी हाई टाइड आया, फिर लो टाइड आया, फिर हाई टाइड आया, फिर लो टाइड आया। तो वो ये बोल रहे हैं कि एक हाई टाइड अभी आया तो उसके बारह घंटा ट्वेल्व आवर और पच्चीस मिनट बाद फिर से हाई टाइड आएगा, ठीक है। और अगर अभी अगर लो टाइड आया तो उसके बारह घंटा पच्चीस मिनट बाद लो टाइड आएगा। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? मतलब कहने का तात्पर्य मोटा मोटी ये है कि एक हाई टाइड और एक लो टाइड के बीच में जो डिस्टेंस टाइम होता है वो तकरीबन छः घंटे का होता है, ठीक है। तो छः घंटा छः घंटा छः घंटा, ठीक है, समझे? और छः घंटा टोटल कितना हो गया? चौबीस घंटा। तो चौबीस घंटा में बारह घंटा में जो पच्चीस मिनट में एक बार हाई टाइड एक बार आएगा, फिर उसके बारह घंटा बाद हाई टाइड आएगा, फिर है, ठीक है। फिर अगर अभी लो टाइड आया है तो उसके बारह घंटा बाद पच्चीस मिनट बाद लो टाइड आएगा। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। और हाई टाइड अभी आया तो उसके छः घंटा बाद फिर से लो टाइड, फिर उसके छः घंटा बाद हाई टाइड, फिर छः घंटा बाद लो टाइड, फिर उसके छः घंटा बाद हाई टाइड, ऐसे करके ये रिपीट होते रहता है। आपको याद ये रखना है कि दो हाई टाइड के बीच में जो टाइम होता है वो आपका बारह घंटा पच्चीस मिनट और दो लो टाइड के बीच में जो टाइम होता है वो बारह घंटा पच्चीस मिनट का होता है, ठीक है। पांचवा पॉइंट ये याद रखना है कि हर साल मतलब प्रत्येक दिन, एवरी डे, प्रत्येक दिन मतलब एवरी डे जो हमारा हाई टाइड आएगा, ठीक है, वो कल के तुलना में, कल के तुलना में, ठीक है, इक्यावन मिनट लेट से आएगा, लेट से आएगा। कहने का क्या मतलब है, अगर मान लीजिए आज हाई टाइड आया, आज कितना तारीख है, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवेंथ नवंबर को हाई टाइड आया मान लीजिए साढ़े नौ बजे रात में, ठीक है, या नौ बजे रात में आया, ठीक है, तो कल जो हाई टाइड आएगा, ठीक है, वो आएगा इक्यावन मिनट बाद। तो इसमें आप इक्यावन मिनट जोड़ेंगे तो कितना बजे आएगा, नौ बज के इक्यावन मिनट पे आएगा, ठीक है, समझने समझ गए। तो यही मैं बोल रहा हूँ कि जब भी हाई टाइड आता है तो पिछले दिन से इक्यावन मिनट बाद आता है। क्यों आता है? क्योंकि जो मून है और जो सूरज है और जो तो सूरज का जो उगता है, सूरज उगता है आपको पता है, और अस्त होता है, है ना, ऐसा हमें दिखता है, तो वो इक्यावन मिनट बाद होता है, डिले होता है, इसीलिए जो चाँद का आकार है वो चेंज होते रहता है, ठीक है। तो याद रखिएगा बस इक्यावन मिनट बाद जो है आएगा पिछले दिन के कंपेयर में लेट से, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट जो याद करना है कि जब मैंने बोला कि सबसे ऊंचा टाइड कौन सा होता है, स्प्रिंग टाइड, ठीक है, और स्प्रिंग टाइड में भी सबसे ऊंचा स्प्रिंग टाइड तभी आएगा जब मून जो होगा उस अर्थ के नज़दीक होगा, अर्थ के नज़दीक होगा। जब भी मून पृथ्वी के बहुत नज़दीक रहेगा तो उस समय स्प्रिंग टाइड का हाइट जो होगा वो सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। तो हम कहने का क्या तात्पर्य, कहने का तात्पर्य यही है कि मून जो होता है वो हाई टाइड को लाने में उसका बहुत बड़ा रोल है सूरज से ज़्यादा। तो हम लोगों ने टाइड के बारे में डिटेल में पढ़ लिया, ठीक है। क्या क्या पढ़ लिए कि टाइड सबसे पहले क्या होता है, ठीक है, क्यों आ टाइड्स क्या होता है पढ़ लिए, टाइड्स कितने टाइप के होता है पढ़ लिए, फिर एक और टाइप के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। उसके बाद टाइड का साइज़ किस चीज़ पर डिपेंड करता है पढ़ लिए, फिर टाइड्स का फ़ायदा हो क्या होता है पढ़ लिए, <clears throat> फिर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखें जिसे यूपीएससी क्वेश्चन पूछेगा वो सब पढ़ लिए, ठीक। अब हम लोग पढ़ेंगे कोरल रीफ के बारे में, कोरल रीफ के बारे में जिसको हिंदी में बोलते हैं प्रवाल, ठीक है, भित्ति, भित्ति शायद ऐसा ही होता है, थोड़ा स्पेलिंग देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए कोरल रीफ क्या होता है इसके बारे में मैंने इन्वायरमेंट में आपको अच्छे से बता दिया, ठीक है। बस यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। तो देखिए जो कोरल होता है दोस्तों, जो कोरल रीफ होता है इसमें दो चीज़ होता है, एक होता है कोरल पोलिप और एक अलगी होता है जिसका नाम है जू जैंथले, ठीक है। तो देखिए कोरल पोलिप जो होता है वो खुद खाना नहीं बना पाता है, तो वो डिपेंड होता है कोरल जू जैंथले पे। जू जैंथले इसको देता है खाना, फूड देता है, क्या देता है, फूड, खाना देता है। और इसको कलर, जो कोरल का अलग अलग कलर होता है वो उसको जू जैंथले के कारण मिलता है। और कोरल पोलिप बदले में इसको देता है न्यूट्रिएंट्स, ठीक है, इसको देता है प्रोटेक्शन, क्योंकि जू जैंथेले को कोई ना खा जाए इसीलिए वो कोरल पॉलिप में छिप के रखते हैं, तो उसको न्यूट्रिएंट देता है, प्रोटेक्शन देता है, ठीक है, साइट देता है जहाँ पे वो अपना प्रोडक्शन कर पाए न्यूट्रिएंट का, खाने का, बनाने का, और वो तो दोनों को फ़ायदा हो रहा है। जू जैंथेले को जो अलगी है उसको न्यूट्रिएंट्स मिल जा रहा है, प्रोटेक्शन मिल जा रहा है, सेफ्टी मिल जा रहा है, साइट मिल जा रहा है। और वहीं जू जैंथेले जो कोरल पॉलिप को खाना देता है, क्योंकि कोरल पॉलिप खाना नहीं बना सकता है, तो ये खाना देता है और कलर देता है, तो दोनों को फ़ायदा हो रहा है। और इसी, इसी का इसको हम लोग सिम्बायोटिक एसोसिएशन बोलते हैं, सिम्बायोटिक एसोसिएशन, जहाँ पे दोनों को फ़ायदा होता है, कोरल इसको भी और इसको भी, ठीक है, इसको कोरल पॉलिप को भी और जू जैंथेले को भी, ठीक है। तो इसको ये हो गया कोरल के बारे में। अब देखिए कोरल बनने के लिए कुछ कंडीशन है कि कोरल जो है किस किन कंडीशन में बनेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो याद रखना कि कोरल जब भी बनेगा दोस्तों तो जनरली दो टाइप का कोरल होता है, एक होता है हार्ड कोरल और एक होता है सॉफ्ट कोरल, ठीक है। कोरल कितने टाइप के होते हैं, ठीक है, तो कोरल दो टाइप का होता है, एक होता है हार्ड कोरल, तो वो कोरल जो रीफ बनाता है, रीफ मतलब मोटा मोटा एक लेयर टाइप का बनाएगा, उसको बोलेंगे हार्ड कोरल, ठीक है, जो ट्रॉपिकल एरिया में मिलता है, ट्रॉपिकल एरिया में, ठीक है। और कुछ कोरल ऐसे कोरल होते हैं जो रीफ नहीं बनाता है, वो आपको थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं आपको दिखेगा टुकड़े टुकड़े में, उसको हम लोग बोलते हैं सॉफ्ट कोरल, ठीक है। तो कोरल दो टाइप का होता है, hard coral and soft coral. Hard coral वो होता है जो रीफ बनाता है, और सॉफ्ट कोरल वो होता है जो रीफ नहीं बनाता है, ठीक है, समझ में आया। और hard coral generally tropical area में मिलता है। तो कोरल के रहने के लिए कंडीशन क्या क्या है, कैसा परिस्थिति में या कैसा सिचुएशन में कोरल रहता है। तो सबसे पहले इसको गर्म पानी चाहिए, वार्म वाटर चाहिए, ठीक है, लगभग तेईस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस सरफेस टेम्परेचर होना चाहिए सी का। फिर वहाँ पे कोई कोल्ड करंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि कोल्ड करंट अगर होगा तो पानी को वो क्या करेगा, गर्म कर देगा, तो पानी ठंडा नहीं रह जाएगा, तो कोई कोल्ड करंट नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो वाटर का डेप्थ है, पानी का जो डेप्थ है वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए और ना ही कम होना चाहिए, मतलब सैलो होना चाहिए पानी, ना तो ज़्यादा बहुत वो सरफेस पे हो जाना चाहिए, ना ही वो बहुत पानी के गहराई में होना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखिए अगर पानी के बहुत गहराई में कोरल यहाँ पे पलेगा, एक कोरल यहाँ पे और एक कोरल यहाँ पे है, तो यहाँ ऊपर में सूरज चमक रहा है और नीचे क्या है, समुद्र, ये पानी है। तो ये खाना कौन बनाता है, अलगी, जू जैंथेले। मान लीजिए जू जैंथेले खाना बना रहा है, तो इसको सनलाइट चाहिए ना, तभी तो खाना बना पाएगा। तो समुद्र में जितना आप गहराई में जाएंगे सनलाइट नहीं पहुंचेगा, इसीलिए कोरल के जीने के लिए हमें कोरल ऐसा होना चाहिए जो कम गहराई में हो, ज़्यादा गहराई में होगा तो सनलाइट नहीं पहुंचेगा, तो जो अलगी अलगी जो है, जो जूजैंथले है, जो अलगी है, वो खाना नहीं बना पाएगा और कोरल फिर क्या खाएगा, है कि नहीं, कोरल पॉलिप क्या खाएगा। अगला है कि सॉल्टी वाटर चाहिए, नमकीन पानी, सॉल्टी वाटर, ठीक है, मतलब फ्रेश वाटर नहीं चाहिए, उसमें नमक मिला होना चाहिए। नमक अगर मिला होगा, ठीक है, तो कोरल को कैल्शियम का, आपको पता है कोरल जो होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ठीक है, तो उसको कैल्शियम कार्बोनेट बनाने में मदद मिलेगा अगर नमकीन पानी होगा तो। इसका मतलब अगर फ्रेश वाटर है, फ्रेश वाटर, तो वहाँ पे कोरल नहीं होगा क्योंकि वहाँ पे नमक नहीं है। प्लस जो पानी होना चाहिए वो क्लीन होना चाहिए, ठीक है, मतलब पानी में कोई भी डिपॉजिट या सेडिमेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है, डिपॉजिट या सेडिमेंट, कोई गाद नहीं होना चाहिए। अगर डिपॉजिट या सेडिमेंट अगर हुआ तो क्या होगा, मान लीजिए ये नदी है, ये समुद्र है, रिवर बहुत सारा अपना सेडिमेंट लेके आ रहा है, तो ये सेडिमेंट जो होगा वो कोरल में अगर जम गया तो कोरल का मुंह जो है बंद हो जाएगा और वो मर जाएगा, ठीक है। इसलिए पानी जो होना चाहिए सॉल्टी वाटर तो होना चाहिए, लेकिन वो फ्रेश वाटर नहीं होना चाहिए, वो क्लीन वाटर होना चाहिए। तो अंतर है, देखिए क्लीन वाटर का मतलब है एक क्लीन वाटर है, एक फ्रेश वाटर है। तो कोरल को क्लीन वाटर तो चाहिए लेकिन फ्रेश वाटर नहीं चाहिए। फ्रेश वाटर का मतलब जो वाटर में नमक नहीं है, तो वैसा कोरल को नहीं चाहिए। कोरल को चाहिए साफ पानी, साफ पानी चाहिए, ठीक है, ताज़ा पानी नहीं चाहिए। ताज़ा पानी में नमक नहीं होता, इसलिए कोरल को ताज़ा पानी नहीं चाहिए, साफ पानी चाहिए जिसमें कोई भी आपका डिपॉजिट ना हो, जिसमें कोई भी आपका सेडिमेंट या गाद ना हो, ताकि कोरल बढ़िया से अपना जिए। समझ में आ रहा है? तो ये कोरल का कुछ कंडीशन था, क्या क्या है कि वार्म वाटर चाहिए तेईस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस में, कोल्ड वाटर नहीं चाहिए। वाट पानी का जो डेप्थ है वो ज़्यादा नहीं चाहिए क्योंकि कोरल एक अलगी है, अलगी को खाना बनाने के लिए सनलाइट चाहिए, तो ज़्यादा गहराई में सनलाइट नहीं मिलेगा। सॉल्टी वाटर चाहिए, फ्रेश वाटर नहीं चाहिए, लेकिन क्लीन वाटर आपको चाहिए, साफ पानी चाहिए जो सेडिमेंट जिसमें ना हो और जिसमें कोई भी गाद डिपॉजिट ना हो। तो ये था कोरल के बारे में। अब देखिए जो कोरल होता है वो तीन टाइप का होता है। कोरल का अगर हम बात करेंगे तो तीन टाइप का होता है कोरल। एक को बोलते हैं बैरियर रीफ, बैरियर रीफ, दूसरे को बोलते हैं फ्रिंजिंग रीफ, फ्रिंजिंग रीफ, या ऐसे लिख लेंगे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा। पहले को बोलते हैं फ्रिंजिंग रीफ, नेक्स्ट होता है barrier, B A double R I E R, barrier reef, ठीक है।
बैरियर रीफ और नेक्स्ट है एटोल। ये तीन टाइप का कोरल होता है। देखिए जो हमारा फ्रिंजिंग रीफ होता है, ठीक है, जैसे मान लो ये हमारा समुद्र है, ये क्या है हमारा समुद्र, कोरल होता है वो समुद्र में ही बनता है अंदर में। तो ये मान लो हमारा मान लो कंटिनेंट है, क्या है कंटिनेंट, कोई लैंड है, ठीक है। तो लैंड से कुछ दूरी पे मान लीजिए यहाँ पे कोरल बन गया चारों तरफ, चारों तरफ, चारों तरफ, चारों तरफ, चारों तरफ यहाँ पे कोरल बन गया, ठीक है, ठीक है, समझे कि नहीं समझे? ये फिर से आपको दिखा रहे हैं। जैसे मान लो ये हमारा समुद्र है, पानी है इसमें, ठीक है, तो यहाँ पे कोई कंटिनेंट है, मान लो कोई ज़मीन है, लैंड है मतलब कंटिनेंट है। तो अगर ज़मीन से सट के यहाँ पे अगर कोई कोरल ग्रोथ हो रहा है ज़मीन से सट के, ज़मीन के चारों तरफ, ज़मीन के चारों तरफ, ज़मीन के चारों तरफ, ठीक है, तो इसको हम लोग बोलेंगे फ्रिंजिंग रीफ, ठीक है। तो फ्रिंजिंग रीफ क्या होता है? कंटिनेंट से सट के बनता है, सट के मतलब टच करके, मतलब कंटिनेंट के चारों तरफ होता है और कंटिनेंट के बाउंड्री को टच करता है, ठीक है। ये हमारा कंटिनेंट है, ये ये कंटिनेंट अगर है तो उसके चारों तरफ आपको कोरल ग्रोथ हो जाएगा, उसको बोलेंगे फ्रिंजिंग रीफ। फ्रिंज का मतलब ही होता है बाउंड्री, तो बाउंड्री से सट के अगर कोई कोरल ग्रोथ होता है तो उसको हम लोग फ्रिंजिंग रीफ बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर यही बीच वाला जो लैंड था, ठीक है, उसके चारों तरफ क्या है, कोरल है, तो वही लैंड अगर नीचे चला जाता है, तो लैंड अगर नीचे चला जाएगा तो ये लैंड हो गया, लेकिन कोरल क्या हो गया, इसी के इर्द गिर्द हो गया। पहले जो ज़मीन था वो ये था, ठीक है। अब मान लीजिए वो ज़मीन घसक के इधर हो गया, या वो ये जो ज़मीन था वो पानी में चला गया, ठीक है ना। तो फ्रिंजिंग रीफ आप समझ गए। फ्रिंजिंग रीफ में क्या हुआ, बहुत आसान है। उस कोई भी कंटिनेंट है उससे चिपक के अगर कोरल ग्रोथ होता है तो उसको हम लोग फ्रिंजिंग रीफ बोल दिए, ठीक है। और देखिए पानी का लेवल तो बढ़ते रहता है, तो कुछ समय बाद क्या होगा, मान लीजिए जो बीच वाला ज़मीन है, बीच वाला क्या है ज़मीन है, वो किसी भी कारण से नीचे चला गया, किसी भी कारण से, तो आपको क्या दिखेगा दोस्तों, ये हमारा ज़मीन पहले जो ऐसे था और इसके इर्द गिर्द जो कोरल था जिसको फ्रिंजिंग रीफ बोलते थे, बीच वाला ज़मीन अगर सबसाइड हो गया, सब उसका सब्सिडेंस हो गया, वो अगर उसका नीचे चला गया तो आपको दिखेगा ये वाला बीच वाला ज़मीन नीचे चला गया और कोरल वहीं का वहीं रह गया, ठीक है। और बीच में क्या हो गया, पानी, क्योंकि जगह तो खाली हो गया ना, तो ज़मीन भर नीचे चला गया, तो जो कोरल था वो यहीं रह गया, ये हमारा कोरल हो गया, ये हमारा कंटिनेंट हो गया, ठीक है। और बीच में क्या हो गया, वाटर, तो इसको हम लोग बोल दिए बैरियर रीफ, बैरियर रीफ। तो बैरियर रीफ में क्या होता है, जो हमारा फ्रिंजिंग रीफ था उसमें जो कंटिनेंट था उसका सब्सिडेंस हो गया, ठीक है, और फिर क्या हो गया, वो बन गया बैरियर रीफ। ठीक है, क्लियर है। जैसे एग्जांपल है ग्रेट बैरियर रीफ, ऑस्ट्रेलिया का जो है, ऑस्ट्रेलिया के पास आपको ग्रेट बैरियर रीफ है, वो इसी टाइप का है। ठीक है, तब देख रहे हो क्या, कंटिनेंट यहाँ है, उसमें क्या था, फ्रिंजिंग रीफ में कंटिनेंट से टच करके हमारा रीफ था, कोरल रीफ था। यहाँ पे देखिए कंटिनेंट है, यहाँ पे ये हमारा कंटिनेंट हो गया ज़मीन, और उससे बहुत दूर हमारा रीफ बना है, तो उसको बोलेंगे बैरियर रीफ। तो फ्रिंजिंग रीफ में क्या हुआ, बाउंड्री से टच करके बनता है। यहाँ पे क्या हो गया, कंटिनेंट से थोड़ा दूर बनता है, कंटिनेंट से दूर बनता है, फार बनता है, तो उसको हम लोग बोल दिए बैरियर रीफ। अभी भी ज़मीन पानी के ऊपर है लेकिन थोड़ा सा डूबा हुआ है। ठीक है, तीसरा जो टाइप्स होता है जिसको हम लोग एटोल बोलते हैं, उसमें जो ये ज़मीन रहेगा वो पूरा के पूरा पानी के अंदर चला जाएगा और आपको सिर्फ और सिर्फ कोरल दिखेगा, और जो ज़मीन था नीचे वाला, बीच वाला, वो नीचे चला जाएगा, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको वाटर दिखेगा। तो ये हमारा वाटर हो गया, और जो ज़मीन था, कंटिनेंट था, वो पूरा पानी के अंदर चला गया। ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं एटोल। समझ में आया? तो ये कोरल रीफ का तीन टाइप होता है। ठीक है, जिसमें कोई भी मेन लैंड या कंटिनेंट नहीं है, बस एक लगून के जैसा, मतलब एक लगून, मतलब लगून क्या होता है, लगून होता है ऐसा ज़मीन जो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, ऐसा पतला सा, जैसे चिलिका एक लगून है। ठीक है, जो चिलिका झील इस तरह से है। ठीक है, यहाँ पे आपको ये महानदी आती है और इधर से आपको बे ऑफ बंगाल से पानी थोड़ा थोड़ा घुसते रहता है, और बीच में ज़मीन का ऐसा गोला सा है और बीच में कुछ आपका पूरा खाली खाली वाटर वाटर है। तो अटोल में लगून बनता है, लगून जैसा आपको दिखेगा। ठीक है, और चारों तरफ आपका कोरल दिखेगा और बीच में पानी दिखेगा। तो सबसे पहले क्या बना, फ्रिंजिंग रीफ जो टच करता है जिसमें कोरल बाउंड कंटिनेंट को, फिर बैरियर रीफ बना, इसमें टच नहीं करता है, कोरल दूर चला गया है लेकिन ज़मीन अभी है, कंटिनेंट है, दिख रहा है आपको। एटोल में क्या होगा, ज़मीन आपको कुछ नहीं दिखेगा, सिर्फ पानी दिखेगा। तो इसमें अगर हम बनाएं तो ये हमारा कंटिनेंट है, तो कोरल आपका इर्द गिर्द ऐसे ही दिखेगा। अगर हम अलग अलग कलर से दिखाएं तो आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, मान लो ये हमारा कंटिनेंट था, ठीक है, और को, कोरल जो रहेगा, और ये हमारा मान लो कोरल था। ठीक है, समझ गए। तो ये हो गया कोरल और ये वाला पोर्शन हो गया कंटिनेंट। ये हुआ फ्रिंजिंग रीफ। बैरियर रीफ में क्या हुआ दोस्तों, कोरल तो मेरा यहीं का यहीं रह गया, ठीक है, लेकिन जो हमारा कंटिनेंट था, ठीक है, वो सबसाइड करके पानी में चला गया। तो कंटिनेंट इधर चला गया, सबसाइड हो गया, बीच में वाटर हो गया, तो ये हमारा हो गया कोरल और ये हो गया कंटिनेंट। इसमें क्या हो गया, थोड़ा अब बीच में क्या हो गया, ये वाटर है, ये वाटर है पानी, तो इसमें क्या हो गया, जो कोरल है वो कंटिनेंट से थोड़ा दूर चला गया, यहाँ पे टच था, यहाँ थोड़ा दूर हो गया। एटोल में क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ कोरल ही बचेगा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा, कोरल। तो सिर्फ और हमको बचेगा कोरल, और जो ज़मीन था वो चला गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सिर्फ कोरल, और जो कंटिनेंट था, जो लैंड मास था, वो चला गया। तो ये तीन टाइप का कोरल होता है। शुरू में फ्रिंजिंग बनता है, फिर बैरियर और फिर एटोल, ठीक है। इस तरह से कोरल बनता है, याद रखिएगा। कोई भी कोरल सबसे पहले फ्रिंजिंग बनेगा, फिर बैरियर बनेगा और फिर एटोल बनेगा। तो आप समझ गए कोरल का क्या होता है, कोरल कितने टाइप्स के होते हैं, हार्ड कोरल क्या होता है, सॉफ्ट कोरल क्या होता है, कोरल का जीने के लिए क्या क्या कंडीशन चाहिए, कोरल रीफ क्या होता है, कोरल पोलिप क्या होता है, जू जैंथले क्या होता है, फ्रिंजिंग रीफ क्या होता है, बैरियर रीफ क्या होता है, एटोल क्या होता है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब जो हम लोग इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे उसका नाम है ओशियन करंट। ओशियन करंट जिसको हम लोग बोलते हैं समुद्री धाराएं, ठीक है। धाराएं ऐसे भी लिख सकते हो आप, जैसे भी आपको लिखना है, दोनों सही है, जैसे लिखना लिखिए, ठीक है। तो देखिए, तो ओशियन करंट क्या होता है दोस्तों, जिस तरह से नदी की धारा ऐसे ऐसे जाती है, उसी तरह से हमारा पूरा अगर ओशियन है, ठीक है, तो यहाँ पे जो ओशियन का करंट होता है, ओशियन की जो धाराएं होती है, वो एक डायरेक्शन में नदी के जैसा फ्लो करती है, ठीक है। ऐसा आपको लगेगा कि नदी बह रहा है, तो आप समझ लीजिए ओशियन करंट मतलब ओशियन में नदी का बहना, अगर सिंपल भाषा में आप समझें तो। तो हम लोग बोलेंगे ओशियन करंट मतलब रिवर जैसा, रिवर लाइक फ्लो, नदी के जैसा फ्लो। किसका फ्लो भैया? तो पानी का फ्लो, नदी जैसा फ्लो कहाँ, नदी जैसा पानी का फ्लो कहाँ पे, इन एन ओशियन, एक ओशियन में, ठीक है। जिस तरह नदी एक फिक्स डायरेक्शन में फ्लो करती है, उसी तरह ओशियन करंट भी एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में जाता है, पार्टिकुलर डायरेक्शन में, ठीक है, और एक पार्टिकुलर पाथ में, फिक्स्ड पाथ में, अलोंग ए फिक्स्ड पाथ। तो हम बोलेंगे समुद्री धाराएं नदियों के जैसा पानियों का, पानी का, जल का प्रवाह होती है जो समुद्र में आता है, जिसका एक निश्चित दिशा और निश्चित आ, रास्ता होता है, पथ होता है, ठीक है। तो ocean currents are river like flow of water in an ocean in a particular direction along a fixed path. जब भी समुद्र की में नदियों, नदी के जैसा पानी का प्रवाह होता है जो एक निश्चित दिशा और निश्चित पथ में जाती है, उसको हम लोग ओशियन करंट, समुद्री धाराएं कहते हैं, ठीक है। तो समुद्री धाराएं, आप क्वेश्चन ये आता है, समुद्री धाराएं तो समझ गए क्या होता है। अब ये है कि समुद्री धाराएं आता कैसे है, तो हम लोग देखेंगे कारक समुद्री धाराएं का, क्यों समुद्री धारा आता है, समुद्री धारा का कारक मतलब factors responsible for ocean current, responsible for ocean current. समुद्री धाराओं के लाने के लिए जिम्मेदार कारक को हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ कारक मेन कारक होगा जिसको हम लोग बोलेंगे प्राइमरी फैक्टर, जो एक प्राथमिक कारक होगा, प्राथमिक कारक, और दूसरा होगा सेकेंडरी फैक्टर जिसको हम लोग बोलेंगे द्वितीयक कारक, ठीक है। समझ गए आप इतना। तो प्राइमरी कारक वो होता है जो मेन कारण होता है, मेन, ये मेन होगा, और ये उतना मेन नहीं होता है, लेकिन हाँ ओशियन करंट को जनरेट करने में, लाने में इसका बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। तो जो प्राइमरी कारण है उसमें पहला कारण है हमारा इंसोलेशन। इंसोलेशन मैंने पहले ही बताया था। इंसोलेशन मतलब इनकमिंग सोलर रेडिएशन, सूर्य का जो किरण पृथ्वी पे पड़ता है उसको हम लोग बोलते हैं इंसोल, इंसोलेशन, ठीक है। तो आपको पता है कि जब भी सूर्य का किरण पृथ्वी पे पड़ेगा, ठीक है, तो पानी गर्म होगा। पानी जब गर्म होता है तो वो एक्सपेंड करता है, फैलता है, और पानी जब फैलेगा तो एक जो है ढलाव क्रिएट होगा, उसी ढलाव में पानी फ्लो होता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर सनलाइट से के कारण क्या होता है, वाटर एक्सपेंड करेगा, फैलाव होगा, पानी में फैलाव होगा, फैलाव के कारण क्या होगा, ग्रेडियंट क्रिएट हो जाएगा, एक स्लोप, और उसके कारण ओशियन करंट जनरेट होगा। कैसे, तो देखिए ऐसे, ये मान लीजिए हमारा है अर्थ, ठीक, ये क्या है जीरो डिग्री इक्वेटर, ये क्या है ट्वेंटी थ्री डिग्री नॉर्थ कर्क रेखा, ठीक है, और ये हमारा पोल है। आपको पता है अगर मैं बात करूँ इक्वेटर और पोल में सबसे ज़्यादा गर्मी कहाँ पे रहेगा, कोई बच्चा ये बता देगा कि सर इक्वेटर में रहेगा। इसका मतलब जो इक्वेटर में जो भी यहाँ पे वाटर है, हम लोग ओशियन है जो यहाँ पे पानी है, ओशियन में जो पानी है वो उस पर ज़्यादा सन का रे पड़ेगा, गर्मी ज़्यादा होगा। गर्मी जब ज़्यादा होगा तो पानी, कोई भी चीज़ जब गर्म होता है तो वो फैलता है, फैलता है कि नहीं फैलता है। जैसे बर्फ़ है, बर्फ़ को पिघलाओगे तो उसमें जो भी पानी है वो फैल जाएगा।
और फैलाओगे तो गैस बनेगा और फैलेगा। तो उसी तरह से यहाँ पे जो भी पानी है वो इक्वेटर में गर्म होने के बाद फैलेगा, फैलेगा तो इसका जो एरिया है वो बढ़ेगा, ज़्यादा एरिया बढ़ेगा और ऊंचाई भी बढ़ेगा। पोल में जो पानी है वो ठंडा होता है, सन का रे नहीं पड़ेगा तो पानी ठंडा होगा, सिकुड़ जाएगा तो नीचे चला जाएगा, और जो गर्म है वो फैल के ऊपर आएगा। तो जिसके कारण आपको दिखेगा कि इक्वेटर में जो समुद्र का, ये अगर हमारा समुद्र है तो पानी चूँकि मान लो अगर हम बनाएं इक्वेटर पे, यहाँ बनाएं, ये मान लो इक्वेटर का समुद्र है, ये पोल का समुद्र है, तो इक्वेटर में चूँकि पानी फैल रहा है तो इसका हाइट बढ़ जाएगा, फैलाव होगा, ठीक है। और पोल में पानी नीचे ही रहेगा, फैलाव नहीं होगा। तो एक आपको ढलाव दिखेगा कि यहाँ पे ऊंचा है और यहाँ पे नीचा है, तो फिर यहाँ से आपको ओशियन करंट इधर चला जाएगा, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या है कि जब भी हमारा सूर्य का किरण पड़ता है, जहाँ पे ज़्यादा पड़ता है वहाँ का पानी गर्म होता है, फैलता है, तो एक ग्रेडियंट क्रिएट हो जाता है, एक ढलाव क्रिएट हो जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ढलाव है कि यहाँ पे कुछ हाइट है और यहाँ पे कुछ हाइट है, तो एक आपको ढलाव दिखेगा और इसी ढलाव को मेंटेन करने के लिए पानी इधर से इधर चला जाता है। और उसी पानी का जब रिवर लाइक फ्लो होता है तो उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, ओशियन करंट। तो ये पहला कारण था इंसोलेशन, जो मेन कारण था। दूसरा जो कारण है वह है हमारा हवा, विंड। तो विंड्स के बारे में आपको मैंने बताया है, प्रिवेलिंग विंड्स के बारे में, north east trade winds, south east trade winds, easterlies, westerlies के बारे में बताया। तो जिस तरह विंड का जिधर डायरेक्शन होता है, जिसको हम लोग बोलते थे एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन, एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन, जिसमें हम लोग पढ़े थे कि ट्रेड विंड्स के बारे में पढ़े थे, ईस्टर्लीज के बारे में पढ़े थे, वेस्टर्लीज के बारे में पढ़े थे। तो जिधर से विंड बहता है उधर ही हमारा ओशियन करंट होगा। हम लोग देखेंगे आगे कैसे, बस अभी आप इतना ध्यान में रखिएगा, जिधर भी हवा बहेगी, नॉर्मल बात है ना, जिधर भी हवा बहेगी समुद्र में जो लहर उठेगा वो उसी तरफ उठेगा और उसी तरफ से ओशियन करंट फ्लो होगा। तो दूसरा कारण है हवा, ठीक है। तीसरा जो प्राथमिक कारण है, प्राइमरी कारण है, वो है आपका कोरियोलिस फोर्स, ठीक है, कोरियोलिस फोर्स। तो कोरियोलिस फोर्स के बारे में बारे में पहले बताया कि कोरियोलिस जो फोर्स होता है वो पृथ्वी के अपने अक्ष में घूमने के कारण होता है। पृथ्वी जब भी अपने एक्सिस पे घूमती है तो उसके कारण कोरियोलिस फोर्स जनरेट होता है, जो हवा को, विंड को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट साइड और सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट साइड मोड़ता है। तो चाहे वो हवा को मोड़, हवा रहे या ओशियन करंट रहे, ओशियन करंट, तो ओशियन करंट को भी कोरियोलिस फोर्स नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट की ओर और सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की ओर मोड़ता है। ये आपको ध्यान रखना है, समझ गए।
<clears throat> Right side, right hand side मतलब कैसा, ऐसे ये राइट हैंड साइड हुआ, इधर से इधर आ रहा है। तो याद रखिएगा कोरियोलिस फोर्स जो ओशियन करंट होता है, ओशियन करंट होता है उसको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज मोड़ता है, क्लॉकवाइज, ठीक है। और सदर्न हेमिस्फीयर में कोरियोलिस फोर्स ओशियन करंट को एंटी क्लॉकवाइज मोड़ता है। आपको सभी अभी पता चल जाएगा, बस अभी ये पॉइंट अभी को दिमाग में फिट रखिए कि क्लॉकवाइज <clears throat> मतलब right hand side Coriolis force जो होता है वो ओशियन करंट को मोड़ देता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, और साउथ के हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज मोड़ता है। तो अगर हम ग्लोब बनाएंगे तो इक्वेटर है, तो इक्वेटर के ऊपर होता है नॉर्थ हेमिस्फीयर, साउथ हेमिस्फीयर। तो कोरियोलिस फोर्स के कारण जो भी ओशियन करंट आएगा इधर तो इस तरफ मुड़ जाएगा। तो आपको पता होगा इक्वेटोरियल करंट इधर जाता है, फिर वो मुड़ के नॉर्थ अटलांटिक करंट में जाता है। तो अब ये देखिए क्लॉकवाइज जा रहा है, फिर इधर से कैनरी करंट इधर आता है। तो ये सब हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी याद रखिए नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कोई भी करंट रहेगा वो इस डायरेक्शन में जाएगा क्लॉकवाइज, सदर्न हेमिस्फीयर में कोई भी करंट होगा वो एंटी क्लॉकवाइज जाएगा इस तरफ। एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी के ये सीधा दिशा में है तो ये क्लॉकवाइज, घड़ी के विपरीत, घड़ी ऐसे इस घड़ी जाती है इस तरह, लेकिन ओशियन करंट इस तरह जाएगा सदर्न हेमिस्फीयर में, तो वो होगा एंटी क्लॉकवाइज। समझ में आ गया, सिंपल पॉइंट है, ठीक है। तो पहला प्राइमरी फैक्टर क्या था ओशियन करंट के लिए, इंसोलेशन, दूसरा विंड, तीसरा कोरियोलिस फोर्स। चौथा जो पॉइंट है प्राइमरी वाला का डिस्कस कर रहे हैं अभी हम, सेकेंडरी का डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो चौथा जो पॉइंट है, ठीक है, चौथा जो पॉइंट है प्राइमरी में वो है आपका ग्रेविटी। क्या है? ग्रेविटी मतलब गुरुत्व। <clears throat> आपको पता है कि जो हेवी वाटर होता है, जो कोल्ड वाटर होता है, कोल्ड ओशियन करंट क्या होगा, भारी होगा, ठीक है, और वार्म ओशियन करंट क्या होगा, हल्का होगा। तो कोल्ड ओशियन करंट भारी होने के कारण नीचे रहेगा, वार्म ओशियन करंट हल्का होने के कारण ऊपर रहेगा, ठीक है। तो जब ये हमारा मान लो इक्वेटर है, तो इक्वेटर से जब कोई करंट जाएगा तो वार्म रहेगा, तो ये चला जाएगा इधर पोल की तरफ, और जो पोल से करंट होगा वो भारी होगा तो वो आएगा नीचे, ठीक है, ये होगा कोल्ड करंट, ठीक है। तो क्यों कोल्ड करंट इधर आ रहा है, क्योंकि भारी है इसलिए वो नीचे नीचे जाता है, और वार्म करंट हल्का है इसलिए ऊपर ऊपर जाता है। तो ये क्यों हो रहा है, ग्रेविटी के कारण हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग अभी चार जो देखें, इंसोलेशन देखें, हवा देखें, कोरियोलिस फोर्स देखें और ग्रेविटी देखें, ये मेन कारण है ओशियन करंट का जनरेशन का, इसलिए इनको बोलते हैं प्राइमरी फैक्टर, ठीक है। जो हमारा सेकेंडरी फैक्टर है वो है टेम्परेचर और सैलिनिटी।
ठीक है, तो अगर हम सेकेंडरी फैक्टर देखेंगे, ठीक है, सेकेंडरी फैक्टर मतलब द्वितीयक कारण देखेंगे, तो उसमें हम लोग को दो चीज़ देखेंगे, एक को देखेंगे, एक टेम्परेचर को बारे में पढ़ेंगे और दूसरा सैलिनिटी के बारे में। ठीक है, ये बताइए जो सैलिनिटी होता है वो कहाँ पे ज़्यादा होगा, पोल में होगा कि इक्वेटर में होगा कि कहाँ पे होगा? सबसे ज़्यादा सैलिनिटी कहाँ पे होगा बताइए तो? ट्रॉपिक्स एरिया में होगा, उसके बाद इक्वेटर में होगा और सबसे कम सैलिनिटी पोल में होगा। तो पोल में सैलिनिटी कम है, ठीक है, तो पोल में सैलिनिटी कम है तो पोल का जो ओशियन करंट होगा वो लेस सलाइन होगा, ठीक है, और जो ट्रॉपिक्स और इक्वेटर का जो ओशियन करंट होगा मोर सलाइन होगा, मोर सलाइन। तो क्या होगा दोस्तों, ये अगर हमारा ग्लोब है तो यहाँ से पोल से जो ओशियन करंट आएगा वो लेस सलाइन होगा और इक्वेटर से जो ओशियन करंट जाएगा वो मोर सलाइन होगा, सैलिनिटी बहुत ज़्यादा होगा, लवणता ज़्यादा होगा। तो क्या करता है, कोई भी चीज़ बैलेंस होना चाहता है, तो जब भी ओशियन करंट एक कम सलाइन रहेगा एक ज़्यादा सलाइन होगा, तो ज़्यादा सलाइन वाला चाहेगा कि हम कम सलाइन तरफ जाएं और कम सलाइन वाला चाहेगा हम ज़्यादा सलाइन की तरफ जाएं। इसीलिए पोलर एरिया से कोल्ड करंट बहता है, हम आपको बताएंगे, तो वो नीचे की ओर आता है इक्वेटर की तरफ, और जो इक्वेटर में जो करंट होता है वो मोर सलाइन के कारण ऊपर की ओर जाता है। ठीक है, तो ये भी ओशियन करंट का प्रभाव होता है, मतलब उत्तरदायी होता है सैलिनिटी भी। फिर है टेम्परेचर, तो फिर वही बात है, कोई चीज़ वही ऊपर हम लोग इंसोलेशन में देख ही लिए हैं, तो वो चीज़ टेम्परेचर का भी वही पॉइंट है। ठीक है, तो ये सेकेंडरी फैक्टर हो गया। तो आपको समझ में आ गया अभी तक कि ओशियन करंट क्या होता है, नदी जैसा फ्लो होता है पानी का ओशियन में। ठीक है, जो एक पार्टिकुलर डायरेक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक पार्टिकुलर डायरेक्शन होगा और फिक्स्ड पाथ होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ओशियन करंट का डेफिनेशन का। उसका क्या क्या कारण है, प्राइमरी सेकेंडरी हम देख लिए। प्राइमरी में इंसोलेशन, विंड, कोरियोलिस फोर्स और ग्रेविटी के बारे में देखें, और सेकेंडरी में हम लोगों ने टेम्परेचर और सैलिनिटी का बात किया। ठीक है, तो ये हो गया ओशियन करंट का बारे में थोड़ा मोड़ा इन्फॉर्मेशन। ठीक है, अब देखिए, अब हम लोग जो देखेंगे वो देखेंगे कि ओशियन करंट तो हम लोग देख लिए क्या होता है, कैसे जनरेट करता है। ठीक है, अब हम देखेंगे कि ओशियन करंट का प्रभाव, इफेक्ट ऑफ ओशियन करंट। ठीक है, ओशियन करंट का प्रभाव। तो सबसे पहले ये कुछ पॉइंट आप याद रखिएगा। देखिए, ओशियन करंट के कारण डेजर्ट बनता है। ठीक है, तो जहाँ जहाँ cold ocean current, cold ocean, सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि कोल्ड ओशियन करंट और वार्म ओशियन करंट क्या होता है, बहुत आसान है। ठीक है, तो देखिए हमारा अर्थ है, ठीक है, ये हमारा क्या है, अर्थ है। और अभी ये जो लाइन है वो क्या है, इक्वेटर, इक्वेटर है, ठीक है। और ये क्या है, कर्क रेखा है, ठीक है। और ये क्या है, पोल, उत्तरी ध्रुव। उसी तरह ये क्या है, पोल, ये क्या है, मकर रेखा, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, ये twenty three point half degree north, ये twenty three point half degree south, ये है जीरो डिग्री। ये बताइए सबसे ज़्यादा गर्म कौन सा रहता है जनरली, ट्रॉपिक्स वाला एरिया। अब पोल जो है कम होता है, तो पोल अगर इक्वेटर से कोई करंट इधर जाएगा, इधर जाएगा, तो वो गर्म समुद्र धारा वो ठंडा होगा कि गर्म होगा? कोई बच्चा भी बता देगा। आप बोल रहे हैं सर कैसा क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं, तो वही मैं पूछ रहा हूँ कि ये अगर कोई ओशियन करंट अगर इक्वेटर से उठेगा या ट्रॉपिक से उठेगा, अगर वो नीचे इधर से इधर जा रहा है, कोई ओशियन करंट इधर से उठ के ऊपर जा रहा है, तो आपको पता है जैसे जैसे हम पोल की तरफ जाते हैं ठंडा बढ़ता है, मतलब इक्वेटर गर्म होगा तो गर्म ओशियन, ओशियन भी वहाँ पे गर्म होगा, तो वहाँ पे जो भी समुद्र का धारा होगा वो कोल्ड होगा कि हॉट होगा, वार्म होगा, तो वार्म होगा। तो याद रखिएगा वार्म ओशियन करंट जो होता है वो या तो इक्वेटर या तो ट्रॉपिक्स से उठता है और पोल की तरफ जाता है, और उसका जो दिशा होगा वो इस तरफ से होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ऐसे जाएगा, ठीक है। तो ऐसे जा रहा है, देखिए जा रहा है कि नहीं जा रहा, तो और ये मुड़ क्यों गया, कोरियोलिस फोर्स के कारण। तो हम आगे पढ़ेंगे, अभी बस आप इतना देखिए, ठीक है, मतलब नीचे से ऊपर जा रहा है, जा रहा है कि नहीं, ऐसे जा रहा है। ये क्या है, वार्म, वार्म ओशियन करंट, या इसको वार्म करंट भी बोलते हैं सिंपल भाषा में, ठीक। उसी तरह से कोई करंट अगर पोल से आएगा तो पोल ठंडा एरिया है, तो यहाँ से कोई, यहाँ पे जो ओशियन है वो ठंडा है, तो उसके कारण जो करंट जनरेट होगा उस ओशियन से ठंडा करंट होगा, तो यहाँ से जो करंट आ रहा है वो कौन सा करंट है, ठंडा, ठीक है। तो इसको हम लोग बोल देंगे कोल्ड ओशियन करंट। तो कोल्ड ओशियन करंट कैसे आएगा, ऐसे आएगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है, ऐसे आएगा सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। और उसी तरह अगर हम बात करें warm ocean current northern south hemisphere में, सदर्न हेमिस्फीयर में, तो वो इधर जाता है, सिंपल। तो आप याद रखिए कोई भी चीज़ अगर पता करना है आपको कोल्ड ओशियन करंट है कि वार्म ओशियन करंट है, तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि कहाँ से होगा। अगर कोई ओशियन करंट मान लीजिए ये हमारा ग्लोब है, ये हमारा इक्वेटर है, ये ट्रॉपिक्स है, ये पोल है, तो यहाँ से कोई करंट जा रहा है, मतलब ट्रॉपिक्स से या इक्वेटर से जा रहा है, तो ये हमारा कोल्ड होगा। अगर कोई इधर से इधर आ रहा है, ऊपर से नीचे आ रहा है, तो सॉरी, अगर इक्वेटर या ट्रॉपिक से जा रहा है तो वो वार्म होगा, ठीक है, और जो पोल से आ रहा है वो कोल्ड होगा, सिंपल बात। उसी तरह से जो कोल्ड पोलर एरिया से आएगा ये कोल्ड हो गया, ठीक है, और जो ट्रॉपिक्स या इक्वेटर से आएगा ये वार्म हो गया, ठीक है, समझ में आ गया, सिंपल है। तो कहाँ से आ रहा है बस देख लीजिए, बस ये याद कर लीजिए, पोल से जो आ रहा है वो ठंडा होता है, ठीक है, मतलब ऊपर से जो नीचे आ रहा है वो ठंडा और नीचे से जो ऊपर जा रहा है वो गर्म। तो यहाँ देखिए ये नीचे से ऊपर जा रहा है, ये भी नीचे से ऊपर जा रहा है, सिंपल बात है। चलिए अब हम देखेंगे ये जो अब ये टॉपिक आपको समझ में आ जाएगा कि effect of ocean current, ocean current का क्या प्रभाव होता है। तो पहला प्रभाव ये है कि ओशियन करंट के कारण डेजर्ट बनता है। तो जहाँ जहाँ कोल्ड ओशियन करंट बहता है, जहाँ जहाँ याद रखिएगा, जहाँ जहाँ कोल्ड ओशियन करंट बहता है वहाँ पे डेजर्ट होता है। क्यों होता है? क्योंकि मैंने आपको बताया था पहले ही कि अगर वार्म कोई चीज़ गर्म रहता है तो उस वो पानी को वाटर होल्डिंग कैपेसिटी उसको बहुत ज़्यादा होता है। कोई चीज़ अगर गर्म होगा तो अपने साथ गर्म पानी, पानी के वाटर वेपर को रख लेगा और वाटर वेपर फिर जब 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 वो चीज़ हवा ऊपर उठेगा, ठंडा होगा, बादल का निर्माण करेगा और बारिश होगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ वार्म एयर है, चाहे वो ओशियन करंट है या फिर हवा है, उसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होता है और वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होने से यहीं पे बादल बनता है, कंडेंसेशन होता है और वहीं से बारिश भी होता है। बारिश और बारिश होगा तो मतलब रेनफॉल हुआ, रेनफॉल। लेकिन वही अगर कहीं कोल्ड ओशियन करंट है तो इसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो होता है वो नहीं होता है और होता भी तो बहुत कम, जिसके कारण जहाँ जहाँ कोल्ड ओशियन करंट बहता है तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत कम होता है, तो रेनफॉल नहीं होता है, इसलिए वहाँ पे बारिश का निर्माण होता है, ठीक है, समझ गए। तो जहाँ जहाँ कोल्ड ओशियन करंट वहाँ वहाँ डेजर्ट रहता है, ठीक है, वहाँ वहाँ आपको क्या दिखेगा, फॉग दिखेगा, फॉग, ठीक है, वहाँ वहाँ आपको मिस्ट दिखेगा। ये सब हम लोग आगे पढ़ेंगे कि मिस्ट क्या होता है, फॉग होता है, ये आप सुने होंगे, ठीक है। और वहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत कम होता है, क्योंकि ह्यूमिडिटी कहाँ ज़्यादा होगा, जहाँ पे वाटर वेपर बहुत ज़्यादा होगा। वाटर वेपर को ज़्यादा कौन धारण कर सकता है, कोल्ड वाला या हॉट वाला? बेसिकली हॉट वाला वाटर को धारण कर सकता है, तो ह्यूमिडिटी बहुत कम होता है। कहाँ पे? कोल्ड, जहाँ भी कोल्ड ओशियन करंट बहता है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, जहाँ पे कोल्ड ओशियन करंट जाता है वहाँ का जो वेदर होता है, वेदर जो स्काई होता है वो क्या होता है, क्लियर होता है, ठीक है, ठीक है। क्यों क्लियर होता है? क्योंकि देखिए जहाँ पे वार्म एयर होगा अपने साथ वाटर वेपर लेके जाएगा, वाटर वेपर लेके जाएगा तो पूरा इर्द गिर्द उसके वाटर दिखेगा, वाटर दिखेगा। जैसे मान लीजिए वार्म एयर है, ठीक है, वार्म एयर, तो इसके इर्द गिर्द क्या है, water vapour, water vapour, water vapour, तो पूरा बादल का निर्माण कर देगा। कौन सा? वार्म ओशियन करंट। तो स्काई वहाँ पे क्लियर नहीं दिखेगा। लेकिन जहाँ पे कोल्ड ओशियन करंट हो रहा है, बादल बन रहा है, तो वहाँ पे स्काई क्या दिखता है, क्लियर, ठीक है।
तो कोल्ड ओशियन करंट जहाँ भी रहेगा वहाँ पे डेजर्ट आपको बनता है, क्योंकि वाटर वेपर का टेंडे वाटर वेपर को, जलवाष्प को अपने साथ नहीं ले जा सकता है। इसी चीज़ को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं desiccating effect. Desiccating effect, desiccating effect मतलब वही चीज़ है, कोल्ड ओशियन करंट जहाँ पे रहता है वहाँ पे वाटर वेपर नहीं ले जा पाता है, जिसके कारण डेजर्ट का निर्माण होता है, उसी को हम लोग डेसिकेटिंग इफेक्ट बोलते हैं। तो पहला प्रभाव पढ़ लिया आपने कि ओशियन करंट के कारण डेजर्ट बनता है। और कौन सा ओशियन करंट, तो कोल्ड ओशियन करंट। यह बोलना है आपको पूरा कि जहाँ जहाँ कोल्ड ओशियन करंट रहेगा वहाँ पे आपको डेजर्ट बनेगा। हम आप आगे आपको लेक्चर में दिखाएंगे। जैसे देखिए ये अगर हमारा साउथ अमेरिका है, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको पेरू करंट जाती है, पेरू करंट। अब देखिए पेरू करंट कैसे जा रहा है, नीचे से ऊपर, तो ये क्या होगा, वार्म की कोल्ड, कोल्ड होगा। सर मैंने आपको बताया था जी कि कोई भी चीज़ जब ऊपर से नीचे आता है, यहाँ पे देखिए लास्ट से पोल से आ रहा है ना, इधर से इधर, तो कोल्ड होगा। तो कोल्ड ओशन करंट है। कोल्ड ओशन करंट मैंने क्या बताया, जहाँ जहाँ कोल्ड ओशन करंट होगा वहाँ पे डेजर्ट होता है। तो यहाँ पे आपको एक डेजर्ट है जिसका नाम है पैटागोनिया डेजर्ट, ठीक है। तो पैटागोनिया डेजर्ट जो बना है वो इसीलिए बना है क्योंकि यहाँ पे कोल्ड करंट बहता है। तो उसका एक और भी बहुत सारा कारण होगा क्यों पैटागोनिया डेजर्ट यहाँ पे है, लेकिन एक मेन कारण जो है वो आपका पेरू करंट है, ठीक है। उसी तरह ये साउथ अमेरिका है। उसी तरह अगर हम अफ्रीका की बात करेंगे तो अफ्रीका कुछ इस टाइप का है, ठीक है। तो अफ्रीका में इधर से एक करंट जाती है जिसका नाम है बेंगुएला करंट, बेंगुएला करंट जो कोल्ड करंट है, क्योंकि आपका ट्रॉप मतलब टेम्परेट या फिर जो है पोलर एरिया से आ रहा है, इधर पोल है अफ्रीका के नीचे, ठीक है, ठंडा एरिया से आ रहा है तो कोल्ड करंट है। तो यहाँ पे एक डेजर्ट का निर्माण हो गया है, क्योंकि जहाँ जहाँ कोल्ड करंट वहाँ वहाँ डेजर्ट। तो इस डेजर्ट का नाम है, उसको बोलते हैं नामीब डेजर्ट, नामीब डेजर्ट। तो जहाँ जहाँ कोल्ड करंट होता है वहाँ वहाँ डेजर्ट आपको दिखेगा, ठीक है। तो पहला प्रभाव समझ गए। चलिए दूसरा प्रभाव जो ओशियन करंट का है कि जहाँ जहाँ वार्म करंट और cold current, warm ocean current, warm ocean currents और कोल्ड ओशियन करंट, जहाँ भी warm ocean current and cold ocean current मिलता है, मीट करता है या मिक्स होता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा फिशिंग होता है, मछली पालन वहाँ बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। क्यों ज़्यादा होता है मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने आपको पहले बताया था कि जो कोल्ड करंट होता है, जब मैं आपको पढ़ा रहा था अल नीनो और ला नीना, तो वहाँ पे मैंने आपको पेरू करंट के बारे में चर्चा किया था कि पेरू करंट है, कोल्ड करंट है, वो नीचे से आता है। तो नीचे से जब आता है तो अपने साथ बहुत सारा न्यूट्रिएंट्स लेके आता है, ठीक है। तो कोल्ड करंट जो होता है अपने साथ बहुत सारा न्यूट्रिएंट लेके आता है नीचे से, पानी से, ठीक है, बहुत सारे न्यूट्रिएंट, जिसके कारण क्या होता है, फाइटोप्लैंक्टन का ग्रोथ होता है। जहाँ भी न्यूट्रिएंट होगा वहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन होगा। फाइटोप्लैंक्टन मतलब समुद्र में छोटा-छोटा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपना खाना खुद बनाता है। तो फाइटोप्लैंक्टन जो मतलब एक तरह का समझ लो छोटा मोटा सूक्ष्म जीव पेड़ पौधा टाइप, तो फाइटोप्लैंक्टन को खाता है जू प्लैंक्टन। फूड चेन अगर बात करेंगे, खाद्य श्रृंखला बात कीजिए आप समुद्र में, तो ऐसे ही होता है। फाइटोप्लैंक्टन को खाता है जू प्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन को खाता है छोटा मछली स्मॉल फिश, और स्मॉल फिश को खाता है लार्ज फिश। तो जितना ज़्यादा न्यूट्रिएंट बढ़ेगा उतना ज़्यादा फाइटोप्लैंक्टन बढ़ेगा, जितना ज़्यादा फाइटोप्लैंक्टन बढ़ेगा उतना जू प्लैंक्टन, उतना छोटा मछली, फिर बड़ा मछली। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि कोल्ड करंट के कारण। जहाँ जहाँ कोल्ड करंट वहाँ वहाँ उतना ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स, ठीक है, समझ में आया। तो जहाँ भी सिर्फ कोल्ड करंट नहीं, कोल्ड करंट और वार्म करंट दोनों ज़रूरी है, क्योंकि इससे क्या पानी मिक्स होता है, न्यूट्रिएंट बढ़ता है, ठीक है। तो इसलिए हमारे बहुत सारा जो पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा फिशिंग होता है, मछली पालन होता है, वो कुछ ही प्लेस है जहाँ पे कोल्ड करंट और वार्म करंट मिलता है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे मान लीजिए ये हमारा नॉर्थ अमेरिका है, बस थोड़ा सा फिगर समझिए। तो इधर से एक करंट आता है जिसका नाम है लेब्राडोर करंट। तो लेब्राडोर करंट कहाँ से आ रहा है? पोलर एरिया से। पोलर एरिया से जो भी करंट आएगा वार्म होगा कि कोल्ड? कोल्ड होगा। एक करंट इधर से आ रहा है इक्वेटर से, इसका नाम है North Atlantic drift current, North Atlantic drift, ठीक है, करंट। तो इक्वेटर से आ रहा है तो ये वार्म होगा कि कोल्ड? वार्म। अब देखिए दोनों करंट मिल रहा है, मिलेगा तो यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने क्या बताया, जहाँ भी दो करंट मिलता है वार्म और कोल्ड, वहाँ पे फिशिंग ग्राउंड होता है। तो यहाँ एक एरिया है जिसका नाम है न्यू फाउंडलैंड। क्या नाम है? न्यू फाउंडलैंड। ये बहुत ज़्यादा फिशिंग का ग्राउंड है, ठीक है। एक एग्जाम्पल ये है। दूसरा एग्जाम्पल जापान का है, मान लीजिए जापान है, ठीक है। तो जापान के एक इधर से पोलर एरिया से करंट आ रहा है जिसका नाम है Oyashio current, Oyashio current. Spelling बाद में मैं देख लेंगे, सही कर लेंगे, अभी कॉन्सेप्ट समझिए। करंट है ओयासियो करंट, ये देखिए पोलर एरिया से आ रहा है तो कोल्ड होगा। एक करंट नीचे से जा रहा है, ठीक है, इसका नाम है कुरासियो करंट, कुरासियो करंट। ये नीचे से आ रहा है मतलब ट्रॉपिक या इक्वेटोरियल एरिया से आ रहा है, ट्रॉपिकल एरिया से आ रहा है, तो ये होगा वार्म। तो दोनों मिलेगा तो यहाँ पे क्या होगा, फिशिंग ग्राउंड जो जापान के नज़दीक है। तो मैंने क्या बताया कि जहाँ भी कोल्ड करंट वार्म करंट मिलता है वहाँ पे आपको फिशिंग ग्राउंड होता है। साथ ही साथ जहाँ भी कोल्ड करंट वार्म करंट मिलेगा, जहाँ भी कोल्ड करंट वार्म करंट मिलेगा तो ये कोल्ड करंट इधर आया, ठीक है, और वार्म करंट इधर गया। तो जहाँ भी कोल्ड करंट वार्म करंट मिलेगा तो वार्म करंट जो है गर्म होता है, गर्म होने के कारण क्या होगा, ये वाटर वेपर को अपने पास ले पाएगा। तो वार्म करंट हल्का है तो ये ऊपर उठेगा, तो ये ऊपर उठ रहा है, ठीक है, तो ऊपर उठेगा, और कोल्ड करंट भारी है तो नीचे आ रहा है, ठीक है, नीचे नीचे। तो वार्म करंट जब ऊपर उठेगा तो कोल्ड करंट का जो भी वाटर होगा वो गर्म करके इसको अपने साथ ले जाएगा, जिसके कारण यहाँ पे बादल बादल का निर्माण होगा और थोड़ा सा आपको फॉगी वेदर दिखेगा, फॉग टाइप का आपको एटमॉस्फेयर दिखेगा, थोड़ा धुंध टाइप का दिखेगा। और वहाँ पे चूँकि क्लियर वेदर नहीं रहता है, ठीक है, तो जहाँ भी कोल्ड करंट वार्म करंट मिल रहा है, एक तो फिशिंग हो रहा है और दूसरा कोल्ड करंट नीचे रहता है, वार्म करंट ऊपर जाता है, जिसके कारण क्या होता है, वार्म करंट गर्म होने के कारण कोल्ड करंट का जो भी पानी वानी होता है वो उसको ऊपर ले जाता है, थोड़ा बादल बादल का निर्माण करता है। और यहाँ पे आप जहाँ भी कोल्ड करंट वार्म करंट मिलता है वहाँ आपको नेविगेशन करना मुश्किल होता है, क्योंकि आपको साफ साफ कुछ दिखेगा नहीं, क्योंकि फॉग वॉग टाइप का वेदर है, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट याद रखना है। तो दूसरा पहला पॉइंट होता है कोल्ड करंट जहाँ भी होता है वहाँ पे डेसिकेटिंग इफेक्ट के कारण डेजर्ट का निर्माण होता है। हमने देख लिया एग्जाम्पल नामीब डेजर्ट और पैटागोनिया डेजर्ट। और दूसरा हमने देख लिया कि जहाँ भी कोल्ड करंट वार्म करंट मिलता है वहाँ पे फिशिंग ग्राउंड होता है, ठीक है, प्लस नेविगेशन वहाँ दिक्कत होता है, ठीक है। तीसरा कि जहाँ भी वार्म करंट जाएगा, मैंने बताया वार्म करंट जहाँ भी जाता है वहाँ का जो वेदर होता है, ठीक है, उसको क्या कर देगा, गर्म कर देगा, ठीक है। और जहाँ कोल्ड करंट जाएगा वहाँ का वेदर क्या कर देगा, ठंडा कर देगा, ठीक है। तो जो करंट होता है ओशियन करंट, जो ओशियन करंट होता है वो क्लाइमेट को मॉडरेट करता है, मतलब ना तो ज़्यादा कम होने देता है, ना तो ज़्यादा गर्म, ना तो ज़्यादा ठंडा होने देता है, ना तो ज़्यादा गर्म। एग्जाम्पल से इसको हम समझते हैं। जैसे ये हमारा नॉर्थ अमेरिका है, ठीक, ये हमारा साउथ अमेरिका है, ठीक, ये हमारा यूरोप है, ठीक, और ये हमारा अफ्रीका है। तो ये हमारा यूरोप है, ये हमारा अफ्रीका है, ये हमारा नॉर्थ अमेरिका है, ये हमारा साउथ अमेरिका है। कुछ इस तरह से इक्वेटर इधर से इधर जाता है, मोटा मोटी तो नहीं, फिर भी ऐसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाता है और इस तरह से हमारा आगे का रेखा जाता है, ठीक। तो देखिए यहाँ से जो करंट जा रहा है इक्वेटर से वो गर्म करंट होगा, तो गर्म करंट होगा तो यही करंट आगे कोरियोलिस फोर्स के कारण बढ़ जाता है, बढ़ जाता है। तो इसको हम लोग बोलते हैं नॉर्थ अटलांटिक करंट। आगे हम पढ़ेंगे, बस अभी हम आपको बता दे रहे हैं नॉर्थ अटलांटिक करंट। तो चूँकि नॉर्थ अटलांटिक जो करंट है वो बना कैसे है, यही करंट से बना है, इसी का एक शाखा इधर चला जाता है, एक शाखा इधर चला जाता है, और दो शाखा में क्यों बढ़ता है, क्योंकि यहाँ पे ज़मीन है। एक ज़मीन के टकराने के कारण एक शाखा एक ब्रांच इधर चला जाता है नॉर्थ अटलांटिक करंट के रूप में, इसको नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट करंट बोलते हैं, और एक इधर करंट चला जाता है, ठीक है, साउथ अटलांटिक, ठीक है। तो अब ये देखिए, ये जो नॉर्थ अटलांटिक करंट है वो किससे बना है, वो इक्वेटोरियल करंट से बना है। और इक्वेटोरियल करंट क्या है, गर्म है कि ठंडा है? गर्म है, क्योंकि इक्वेटर से जा रहा है या ट्रॉपिक से जा रहा है, तो ये हवा ऐसे करके इधर जाता है, ठीक है। तो ये हवा, यही नॉर्थ अटलांटिक करंट जब इधर जाता है, चूँकि गर्म है ना, तो गर्म है तो यहाँ पे इक्वेटर जो हमारा यूरोप है ये तो पोल के नज़दीक एरिया है, तो ये ठंडा रहना चाहिए। तो यहाँ पे जो भी आपका बंदरगाह रहेगा, पोर्ट रहेगा, जो भी पोर्ट रहेगा वो बर्फ़ जमा रहता है। लेकिन नॉर्थ अटलांटिक जमा रहता है क्योंकि ये आपका पोलर एरिया में है, इसलिए यूरोप जो हमारा ये वाला यूरोप है, यहाँ पे इस यूरोप में क्या होता है, बहुत कम टेम्परेचर के कारण वहाँ पे हमेशा उसको वहाँ जो बंदरगाह वहाँ पे बर्फ़ जमा होता है। लेकिन नॉर्थ अटलांटिक करंट के कारण क्या है, जो गर्म करंट है, जब ये करंट इधर चला जाता है तो यहाँ का जो बर्फ़ होता है वो मेल्ट हो जाता है, ठीक है, और वहाँ बंदरगाह काम कराता है, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे तो ये अगर यूरोप है, ठीक है, और यहीं पे आपको पता है रसिया भी है, रूस भी है, ठीक है, और दोनों जो है एक लैटिट्यूड में है, देशांतर एक है। तो यहाँ एक पोर्ट है और मान लीजिए एक बंदरगाह यहाँ पे है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट करंट के कारण जो एक गर्म करंट है, गर्म समुद्री धारा है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट करंट जो एक गर्म धारा है, उसके कारण यहाँ का जो पोर्ट में बर्फ़ है वो पिघल जाता है। वहीं जो हमारा ये रूस है, तो रूस में जो ये बंदरगाह है वहाँ पे वो सालों भर बर्फ़ जमा होता है और वो वहाँ पे वो अच्छा बंदरगाह नहीं माना जाता है, क्योंकि बर्फ़ जमा रहेगा तो वहाँ पे कौन अपना जहाज़ लेके ट्रांसपोर्टेशन कराएगा। इसीलिए नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट करंट के कारण यूरोप का जो बंदरगाह है, ठीक है, वो बर्फ़ उससे, बर्फ़ से पिघला, बर्फ़ को वो पिघला देता है, क्यों ये गर्म है। इसीलिए बोला जाता है कि जो नौ हमारा जो ओशियन करंट है वो वेदर को, क्लाइमेट को मॉडरेट कर देता है। अगर ओशियन करंट मान लीजिए यहाँ पे नहीं होता, नॉर्थ अटलांटिक करंट यहाँ पे नहीं होता, तो ये भी बर्फ़ हमेशा जमा होता है। लेकिन नॉर्थ अटलांटिक करंट होने के कारण यहाँ बर्फ़ कम हो गया, मतलब इसलिए बोलते हैं क्लाइमेट को ये मॉडरेट कर देता है। अगर गर्म क्लाइमेट है तो ठंडा कर देगा, ठंडा क्लाइमेट है तो गर्म कर देगा, ठीक है, समझ गए। तो ये तीसरा था कि ओशियन करंट क्या होता है, क्लाइमेट को मॉडरेट करता है। चौथा है कि जो वार्म ओशियन करंट होता है, मैंने बताया जहाँ भी वार्म ओशियन करंट होगा वहाँ रेनफॉल होता है, क्योंकि वार्म ओशियन करंट को पानी को ढोने का शक्ति अधिक होता है, वो ज़्यादा पानी ले जा सकता है। वही पानी जब ऊपर जाएगा ठंडा होगा, बादल का निर्माण करेगा और बारिश होगा। तो जहाँ जहाँ वार्म ओशियन करंट वहाँ वहाँ बारिश, जहाँ जहाँ कोल्ड ओशियन करंट वहाँ डेजर्ट, जहाँ वार्म और कोल्ड ओशियन करंट मिलता है वहाँ पे फिशिंग होता है, वहाँ पे नेविगेशन डिफ़िकल्ट होगा क्योंकि फॉग वॉग का निर्माण हो जाता है। और वार्म ओशियन करंट और कोल्ड ओशियन करंट दोनों मिल के जो है वेदर को रेगुलेट करता है।
ठीक है, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये सारा चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। तो अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग तो पढ़ेंगे कि ओशियन करंट क्या होता है, कैसे जनरेट होता है, क्या उसका प्रभाव होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि जो पैसिफिक ओशियन है, ठीक है, अगर हम बन, ये ग्लोब बनाएं, ठीक है, तो आपको पता है कि ये हमारा और ये, तो इधर इधर क्या है, ये दोनों क्या है, पैसिफिक ओशियन। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पैसिफिक ओशियन के करंट के बारे में देखेंगे। उसका दूसरा ओशियन है अटलांटिक ओशियन, अटलांटिक ओशियन। तो अटलांटिक ओशियन क्या है, मान लीजिए ये हमारा अटलांटिक ओशियन है, ये अटलांटिक ओशियन के बारे में देखेंगे और क्या अटलांटिक ओशियन में कौन कौन से करंट जाते हैं, और नेक्स्ट हम इंडियन ओशियन के बारे में, करंट के बारे में देखेंगे। ये लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। अगर कोई भी बच्चा को कोल्ड करंट वार्म करंट में दिक्कत होता है तो समझ में आ जाएगा। तो कल हम पढ़ेंगे कि जो पैसिफिक ओशियन है यहाँ पे कौन सा करंट है, वार्म करंट कौन है, कोल्ड करंट है, कहाँ है, कहाँ डेजर्ट बनता है, कहाँ फिशिंग होता है। उसी तरह से अटलांटिक ओशियन में देखेंगे और फिर हम लोग इंडियन ओशियन में करंट को देखेंगे। तो कल का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल को अगर पसंद आ रहा है, अगर आपको लग रहा है कि आपका प्रीलिम्स का तैयारी इससे अच्छा हो रहा है, एक दिशा मिल रहा है, तो ज़रूर इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, क्योंकि ये सब आप ही लोगों के लिए किया जा रहा है और आप जो हैं जीरो IAS परिवार के एक अभिन्न अंग हैं दोस्तों। आप नहीं तो फिर मेरा भी कोई अस्तित्व नहीं रहेगा, ठीक है। तो ज़रूर इसको जितना से अधिक से अधिक शेयर कीजिए, ये आप ही का चैनल है और आप ही इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए, अच्छे से खाइए पीजिए और मन लगा के पढ़ाई कीजिए जितना आप में हिम्मत है। आने वाले अभी पाँच महीना, अभी सिक्स मंथ्स का टाइम बचा है मात्र, आने वाले छः महीने में दिखा दीजिए कि आपका भी एक अस्तित्व है, आप भी जो है यूपीएससी क्रैक करने के समर्थ हैं, कैपेबल हैं। तो खूब मेहनत कीजिए, खूब लगन से पढ़िए और एक समय भी, एक मिनट भी, एक क्षण भी बर्बाद मत कीजिए। आप ज़रूर सफल होंगे, ऐसा मेरा मानना है और ऐसा मेरा भगवान से मनोकामना है कि आप लोग सब सफल हों और सब अपनी लाइफ में बहुत आगे जाएं, खूब खुश रहें और एकदम सफलतापूर्वक अपना जीवन व्यतीत करें, ठीक है। God bless you, take care, bye bye दोस्तों।